आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हम सब की फेवरेट बहुत ही डिलीशियस मटर पनीर की सब्ज़ी। इसे मैंने बनाया है एकदम सिंपल और देसी स्टाइल में। तो इस तरीके से मटर पनीर को बना के देखिए, ये रेस्टोरेंट से कई गुना बेहतर बने हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्रीतमा। तो चलिए ये बहुत ही मज़ेदार मटर पनीर की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल देंगे और तेल को गरम कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा खड़े गरम मसाला। यहाँ मैंने लिया है एक छोटी इलायची, दो लौंग, एक छोटे दालचीनी। उसी के साथ ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज। तो प्याज को इस तरह स्लाइसेस में काट लिया है। अब प्याज को रापली भी काट सकते हैं। तो प्याज को हम हल्का सा सौटे कर लेते हैं। इसे हमें ज़्यादा भूनना नहीं है, मतलब इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है फ्रेंड्स। तो प्याज को मैंने हल्का सा सौटे कर लिया है। अब इसमें ऐड किया है एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। उसी के साथ साथ चार पांच लहसुन को मैंने घिस करके इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसे मिक्स कर देते हैं। यहाँ पे लहसुन को दो फॉर्म में यूज़ किया है, इससे ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही उम्दा आएगी। अब इसमें ऐड कर देते हैं दो मीडियम साइज़ के रफली कटा हुआ टमाटर और दो हरी मिर्च, जिसे मैंने दो तीन टुकड़ों में काट लिया है। तो इस वक्त मिर्च ऐड करने से ये थोड़ा स्पाइसी बनेगी, जिससे कि ये ग्रेवी खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो यहाँ पे हमें टमाटर को कम्प्लीटली सॉफ्ट करना है, इसीलिए यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर देते हैं। अब स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दें ताकि टमाटर जो है जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। तो अभी ये मिक्सचर को हम ढक के पकाएंगे। तो इसे कवर करके दो से तीन मिनट मिक्सचर को मीडियम फ्लेम में पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, साथ साथ प्याज भी। तो गैस को बंद कर दिया है और ये मिक्सचर को एक ग्राइंडिंग जार में डाल के इसका प्यूरे बना लेते हैं। तो इस तरह से प्याज, लहसुन, अदरक को भून के ग्रेवी को बनाएंगे तो ग्रेवी का स्वाद इन्हेंस्ड होगी और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बन जाएगी आपकी ये डिश। फ्रेंड्स, ये मिक्सचर को थोड़ा सा ठंडा करके ही ब्लेंड करें। तो कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाला है। आप उसी के अंदर एक चम्मच बटर ऐड कर देते हैं। आप चाहे तो सिर्फ तेल का इस्तेमाल करके ही ये मटर पनीर को बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे तेल और बटर दोनों ही डाल रहे हैं। इससे मटर पनीर बहुत ही डिलीशियस बन के आएगी फ्रेंड्स। जैसे ही तेल और बटर मेल्ट हो जाए, इसमें एक चम्मच जीरा डाल दिया है और जीरे को चटकने देंगे। जीरा हल्का सा भून के इसमें आप जा रहे हैं डेढ़ छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कि ये ग्रेवी में बढ़िया कलर लाने में मदद करेगी। उसी के साथ ऐड कर दिया है आधा छोटा चम्मच या हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। कम मात्रा में हल्दी ऐड करें।
मसाले को हल्का सा चला के अब यहाँ पे ऐड कर दिए प्यूरे को, जिसे ब्लेंड करके रखा हुआ है। हल्का सा मिक्स कर देते हैं इसे। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। तो लाल मिर्च को आप गरम तेल में ज़्यादा ना भुने, नहीं तो ये काला हो जाएगा। बस हल्का सा एक दो बार चला के ही डायरेक्ट प्यूरे को डाल दें। तो अलग से प्यूरे बनाने का खासियत ये है कि ये ग्रेवी उससे बहुत ही डिलीशियस बन के आएगी। अब इसमें डाल देते हैं एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर, जो कि है मटर पनीर की एक बहुत ही खास इंग्रेडिएंट। अब उसी में ऐड कर दे थोड़ा सा कटे हुए धनिया पत्ता। इस वक्त ऐड करने से इसका टेस्ट लाजवाब बन जाते हैं। उसी के साथ चौथाई कप पानी ऐड कर दिया है। अब ये ग्रेवी को हम अच्छी तरीके से भूनेंगे। तो अभी इसे हम ढक देते हैं और ढक के तीन चार मिनट पका लेते हैं, ताकि मसाले जो है ग्रेवी के साथ अच्छे से पक जाए। तीन चार मिनट बाद ढक्कन खोला मैंने। आप देख सकते हैं ग्रेवी के ऊपर ऑयल आ गया है, लेकिन ये ग्रेवी अच्छे से भुना नहीं है। तो अभी इसे हमें भूनना है, जब तक कि ये ग्रेवी से कम्प्लीटली ऑयल ऊज आउट ना हो जाए और ग्रेवी का कलर थोड़ा डार्क ना हो जाए। तो इसे हम चलाते हुए पाँच से छः मिनट भून लेते हैं। तो ये मटर पनीर को हम एकदम देसी स्टाइल में बना रहे हैं, मिनिमम इंग्रेडिएंट्स के साथ, जो हमारे घर में अक्सर अवेलेबल हो। यहाँ पे ज़्यादा कुछ मसाले का यूज़ हम नहीं करेंगे, दही, काजू या मलाई वगैरह ऐड नहीं करेंगे। एकदम सिंपल तरीके से देसी स्टाइल में बना रहे हैं फ्रेंड्स, जो आपके मटर पनीर को बहुत ही डिलीशियस बनाएगा। तो पाँच छः मिनट बाद आप देख सकते हैं ग्रेवी का कलर कितना बढ़िया आ चुका है। इससे कॉम्प्लीटली ऑयल ऊज आउट हो गया है, आप देख सकते हैं। क्वांटिटी में भी आधे से भी कम हो गया है। तो अभी गैस का फ्लेम एकदम लो कर दिया है और यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं एक कप फ्रोज़न मटर। आप चाहे तो फ्रेश मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है, जिसे हम यहाँ पे एक साथ ऐड कर देते हैं मटर के साथ। तो दोनों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम थोड़ा बढ़ा दिया है। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ करते हैं तो मटर को आप पहले ग्रेवी में चार से पाँच मिनट अच्छे से पका लें और फिर इसमें पनीर डालें। क्योंकि यहाँ पे हम फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसीलिए मटर और पनीर को एक साथ हम पका रहे हैं। तो दो मिनट मटर और पनीर को ग्रेवी के साथ अच्छे से भून के अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है दो कप पानी।
तो पानी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा किया है मैंने, क्योंकि ग्रेवी को पकाएँगे, मटर को पकाएँगे साथ साथ पनीर को भी पकाना है तो इसीलिए दो कप पानी अभी इसमें ठीक है। तो पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
अक्सर रेस्टोरेंट या ढाबा का खाना हमें बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। वो क्यों? क्योंकि वहाँ पे ग्रेवी को अच्छी तरीके से भुना जाता है और मसाले जब अच्छे से भूनते हैं ना, उससे ग्रेवी का कुछ अलग ही स्वाद आता है।
तो अभी इसमें स्वादानुसार नमक ऐड कर देते हैं। तो नमक डाल के ग्रेवी को एक बार चेक कर ले। तो अब हम इसे ढक देते हैं और ढक के मीडियम फ्लेम पे छः से सात मिनट पका लेते हैं। तो पाँच छः मिनट बाद ढक्कन खोलते हैं और आप देख सकते हैं, वाव, ग्रेवी का कलर कितना बढ़िया आ चुका है। इससे कॉम्प्लीटली तेल ऊज आउट हो गया है। ग्रेवी का कलर एकदम लाल लाल दिख रहा है। आप देख सकते हैं मटर और पनीर बढ़िया सा पक चुके हैं और कितना बढ़िया इसके कंसिस्टेंसी भी आ चुका है। तो आप इसमें ऐड कर देते हैं आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ साथ और थोड़ा सा कटे हुए धनिया पत्ता। तो एकदम लास्ट में ये ग्रेवी में अगर थोड़ा सा गरम मसाला और धनिया पत्ता ऐड किया जाए तो ग्रेवी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे हम कसूरी मेथी का या क्रीम का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, एकदम सिंपल देसी स्टाइल में इसे बनाया है। तो खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा आपको। तो मसाले को डाल के अच्छे से मिला के इसे हम और दो मिनट मीडियम फ्लेम पे पका लेते हैं। तो फाइनली दो मिनट बाद आप देख सकते हैं, ये हमारा बहुत ही स्वादिष्ट एकदम देसी स्टाइल में बनी हुई लाजवाब मटर पनीर गर्मा गर्म खाने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं ग्रेवी का टेक्सचर एकदम परफेक्ट आ चुका है। जैसे हम रेस्टोरेंट में खाना पसंद करते हैं, बिल्कुल वैसे टेक्सचर आए हैं। मिनिमम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये रेसिपी आपको एकदम ज़बरदस्त लगेगी फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मटर पनीर को आप एक बार ज़रूर बना के देखें। ये रेस्टोरेंट या ढाबे से कई गुना बेहतर बने हैं फ्रेंड्स, और एकदम सिंपल और सरल तरीके से इसे मैंने बनाया है घर में अवेलेबल चीज़ों के साथ। तो झटपट इसे हम प्लेटिंग कर लेते हैं। इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा, नान, कुलचा किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। कुलचा, नान, पराठा की रेसिपी है मेरे चैनल पे, आप ज़रूर देख लीजिएगा। इसे आज हम रोटी और चावल के साथ परोसेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम ही मज़ा आ जाएगा फ्रेंड्स। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूले फ्रेंड्स। तो मिलते हैं और एक नए रेसिपी के साथ, और मेरे चैनल को देखते रहिए। Thank you, take care, have a lovely day.